om shanti. आज की तारीख है 7-11-2022। आज के बाबा की मधुर मुरली के मधुर महावाक्य हैं। मीठे बच्चे मनुष्य जो बाप को भूल दलदल में, दुबन में फंसे हैं, माना दलदल में फंसे हुए हैं, उन्हें निकालने की मेहनत करो इस दलदल से। विचार सागर मंथन कर सबको शिव बाबा का सत्य परिचय दो। मनुष्य जो इन विकारों रूपी दलदल में फंसे हैं उन्हें निकालने की मेहनत करो। विचार सागर मंथन कर सबको शिव बाबा का परिचय दो। प्रश्न है आज की मुरली से, गीता को किस धर्म का शास्त्र कहेंगे? इसमें रहस्य-युक्त समझने की बात कौन सी है? उत्तर, गीता शास्त्र है ब्राह्मण देवी देवता धर्म का शास्त्र। ब्राह्मण देवी देवताएं नमः कहा जाता है। इसे सिर्फ देवता धर्म का शास्त्र नहीं कहेंगे, क्योंकि देवताओं में तो ये ज्ञान है नहीं। ब्राह्मण ये गीता का ज्ञान सुनकर देवता बनते हैं। हम सब ब्राह्मण बच्चे बाबा से इस ज्ञान को सुनकर जो हमें निराकार शिव बाबा ने सुनाया है, इसे ही सच्चा सच्चा गीता ज्ञान कहते हैं और इससे सुनकर हम मनुष्य से देवता बनते हैं। इसीलिए ब्राह्मण देवी देवता दोनों का ही यह शास्त्र है। ये कोई हिंदू धर्म का शास्त्र नहीं कहा जाता। ये बहुत समझने की बातें हैं। गीता ज्ञान स्वयं निराकार शिव बाबा तुम्हें सुना रहे हैं, श्री कृष्ण नहीं, तुम्हें स्वयं निराकार शिव बाबा सुना रहे हैं। गीता है आज की मुरली से, ना वह हमसे जुदा होंगे। om shanti. बाबा बच्चों को बैठ समझाते हैं अच्छी तरह से। कौन सा बाप? पारलौकिक बाप। लौकिक बाप को तो इतने बच्चे नहीं होते, पारलौकिक बाप के इतने बच्चे, माना इतनी आत्माएं सब पारलौकिक पिता के हैं, जो याद करते हैं, हे पतित पावन सर्व के सदगति दाता, ओ परम पिता परमात्मा, तो पिता कहकर पुकारते हैं। परम पिता परमात्मा निराकार भगवानुवाच। निराकार परमात्मा तो एक ही होता है ना, दो तो नहीं होते। निराकार परमात्मा तो एक शिव बाबा है। बच्चों की बुद्धि में बैठा है कि ऊंचे से ऊंचा भगवान है। वह कहाँ रहते हैं? जहाँ हम सब आत्माएं रहती थी वहीं परमात्मा भी रहते हैं। ईश्वर प्रभु भगवान कहने से सुख का वर्षा लेने की बात नहीं आती।
बाप कहने से वर्षा याद आता है, परंतु मनुष्य बाप को नहीं जानते। मनुष्य अपने परमात्मा, अपने पिता को नहीं जानते, हम आत्मा के पिता को नहीं जानते। भारतवासी ड्रामा अनुसार रावण मत पर अपनी दुर्गति करते हैं। तो पहले पहले ये समझाना है कि ब्रह्मा, विष्णु, शंकर सूक्ष्म शरीरधारी हैं, मनुष्य स्थूल देहधारी हैं, परंतु स्थूल व सूक्ष्म देहधारी को बाप नहीं कहेंगे। ब्रह्मा, विष्णु, शंकर सूक्ष्म शरीरधारी हैं, माना लाइट के शरीर में है। उनको ये हड्डी मांस का शरीर नहीं है, लाइट के शरीर में है। और हम सब मनुष्य स्थूल देहधारी है, माना हमारे हड्डी मांस का शरीर है, परंतु स्थूल व सूक्ष्म देहधारी को भी शिव बाप नहीं कहेंगे, उसको भी परमात्मा नहीं कह सकते। बाप परमपिता परमात्मा सिर्फ निराकार को कहा जाता है। भूल क्या हो गई जो इतनी दुर्गति हुई। बाप द्वारा सच्ची गीता सुनने से फिर तुम्हारी सदगति होती है। तो कोई को भी पहले पहले बाबा का परिचय देना है, निराकार शिव का परिचय देना है, यह है मूल बात। परंतु कोई की बुद्धि में नहीं बैठता, तब तो बाबा ने ये पोस्टर वगैरह बहुत छपवाए हैं कि गीता का भगवान श्री कृष्ण बच्चा है या परमपिता परमात्मा। अब बाबा ने ऐसे पोस्टर छपवाए थे ब्रह्मा बाबा ने कि गीता का भगवान कौन है, श्री कृष्ण है या फिर निराकार परमात्मा। गीता किस धर्म का शास्त्र है? ब्राह्मण देवी देवता धर्म का कहना ठीक है। जैसे क्रिश्चियन का धर्म शास्त्र बाइबल है, ऐसे ही गीता को सिर्फ देवी देवता धर्म का शास्त्र नहीं कहेंगे जब तक ब्राह्मणों को ना मिलाएं। कहते हैं ब्राह्मण देवी देवताएं नमा। बाबा ने बताया है देवताओं में ज्ञान है नहीं। शिव बाबा ने बताया देवताओं में ज्ञान नहीं। वह ये भी नहीं जानते कि गीता कोई हमारे धर्म का शास्त्र है। ज्ञान तो ब्राह्मणों में है, देवता तो अथा सुख में है, वहाँ तो वह सोलह कला संपन्न है, तो वहाँ के ज्ञान की दरकार नहीं। ज्ञान किसमें है? हम सब बाबा के ब्राह्मण बच्चों में है, जो कि बाबा ने हमें सुनाया है। सिर्फ ब्राह्मण धर्म का भी शास्त्र गीता नहीं कहेंगे, क्योंकि बाप दोनों धर्म की स्थापना करते हैं, इसीलिए दोनों धर्म का शास्त्र कहेंगे। वहाँ तो कह देते हैं हिंदू धर्म का शास्त्र है, भक्ति मार्ग में कहते हैं गीता हिंदू धर्म का शास्त्र है। आर्य का भी कह देते हैं, आर्य समाज तो दयानंद ने स्थापन किया है, वह भल नया धर्म है, परंतु वह कोई देवी देवता धर्म के हैं नहीं। मूल बात है गीता का भगवान कौन।
गीता में श्री कृष्ण का नाम डाल गीता को खंडित कर दिया है, क्योंकि फिर बुद्धि, मनुष्य आत्माओं की बुद्धि गीता को श्री कृष्ण का नाम डाल दिया तो बुद्धि किससे जुड़ गई? श्री कृष्ण से जुड़ गई। तो बाबा कहते हैं इसके इसके कारण मेरे से बुद्धि योग टूट गया है। अब शिव बाबा को से बुद्धि योग टूट के किससे लग गया था? आत्माओं का कि गीता का भगवान श्री कृष्ण। भक्ति मार्ग में कह दिया था। गीता में देखो कितनी बातें आई हैं और गीता पाठशाला का मान कितना है। तो अभी देवी देवता और ब्राह्मण धर्म प्राय लोप है। पुजारी लोग कहते हैं ब्राह्मण देवी देवताएं नमः, तो उनको ये मालूम नहीं कि ब्राह्मण देवता कैसे बने, ये उनको बताए कौन? तो बाप कहते हैं मैं ब्रह्मा मुख वंशावली बनाए देवता बनाता हूँ। मैं तुम सब बच्चों को ब्रह्मा मुख वंशावली बनाकर ब्रह्मा बाबा के मुख से ये ज्ञान सुनाकर देवता बनाता हूँ। तो गीता हो गई ब्राह्मण देवी देवता धर्म का शास्त्र। गीता हो गई ब्राह्मण देवी धर्म का शास्त्र। सिर्फ कहें देवता धर्म का तो लक्ष्मी नारायण में ज्ञान है नहीं, ये बात समझने की है। परंतु समझाए कौन? शिव बाबा सुनाते हैं कि रुद्र ज्ञान यज्ञ से विनाश ज्वाला प्रज्वलित हुई। कहाँ रुद्र यज्ञ, कहाँ श्री कृष्ण, फर्क है ना। तो कहाँ श्री कृष्ण, कहाँ रुद्र यज्ञ, रुद्र यज्ञ तो बाबा कहते कितना फर्क है। इस ज्ञान यज्ञ के बाद फिर सतयुग में कोई मटेरियल यज्ञ नहीं रचा जाता। माना मटेरियल यज्ञ माना जैसे हवन सामग्री, घी आदि से जो है यज्ञ करते हैं, इस तरह का कोई यज्ञ सतयुग में नहीं होता। अब यज्ञ रचते हैं आफत मिटाने के लिए। सतयुग में तो कोई आफतें होती नहीं, तो यहाँ आफत होती है इसलिए यज्ञ रचते हैं। जब कोई आफत होती नहीं तो यज्ञ रचना ना पड़े। गीता में रुद्र यज्ञ का भी लिखा हुआ है और ये भी लिखा है कि भगवानुवाच। तो गीता में सच है आटे में नमक जितना। गीता में जो सच्चाई है तो उतना है जैसे आटे में नमक डाल दो, बाकी सब झूठ है। अब ये विचार सागर मंथन शिव बाबा नहीं करेंगे, ब्रह्मा कुमार और कुमारियों को करना है। बाबा ने तो हमें ज्ञान समझा दिया, अब इस ज्ञान का मंथन किसको करना है? हम सब बच्चों को करना है। इस समय मनुष्य तो एकदम दुबन में माना दलदल में फंसे हुए हैं। दलदल से निकलने में बड़ी मेहनत लगती है। इस विकारों रूपी दलदल से निकलने में बड़ी मेहनत लगती है। तब तो बाबा को पुकारते हैं। तो बाप कहते हैं तुमको पांच विकारों रूपी रावण पर जीत पानी है, फिर सतयुग में तुम जीव आत्माएं सुख में हो।
जो भी सत्संग है वहाँ तुम जाकर पूछ सकते हो, डरने की कोई बात नहीं। सब अंधकार में पड़े हैं, मौत जैसे कि सामने खड़ा है और कहते हैं अभी तो कलयुग के चालीस हजार वर्ष पड़े हैं। इसको कहा जाता है घोर अंधियारा कि सभी कलयुग के चालीस हजार वर्ष पड़े हैं। साढ़े बारह सौ वर्ष में तो ये हाल है कलयुग का, चालीस हजार वर्ष में क्या होता है। तो बाबा कहते हैं इसको कहा जाता है घोर अंधियारा। कुंभकर्ण की नींद में सोए पड़े हैं। कहते हैं भक्ति का फल भगवान देने आता है, सदगति देने आता है। तो दुर्गति में है ना, इसीलिए तो भगवान आता है सदगति देने। गीता में अगर शिव परमात्मा का नाम होता तो उसको सब मानते। तो बरोबर निराकार ने राजयोग सिखाया था। युद्ध के मैदान की कोई बात नहीं है। युद्ध के मैदान में इतना बड़ा ज्ञान कैसे देंगे? अब बाबा युद्ध का मैदान चारों तरफ सब खड़े खड़े हों, जैसे गीता में कहा गया है ना, श्री कृष्ण ने ज्ञान दिया, खूब लड़ाई छिड़ी हुई है, बीच में अर्जुन को बुलाकर ज्ञान दिया। तो बाबा कहते हैं युद्ध के मैदान में कैसा ज्ञान देंगे, राजयोग कैसे सिखाएंगे। मुख्य धर्म चार हैं, धर्म शास्त्र भी चार हैं। अभी तो अनेकानेक धर्म, अनेक शास्त्र, अनेक चित्र हैं। अब बच्चों की बुद्धि में बैठा है कि ऊंचे से ऊंचा शिव बाबा, फिर नीचे आओ तो ब्रह्मा विष्णु शंकर, फिर साकार में लक्ष्मी नारायण, फिर उनकी डायनेस्टी। संगम पर ब्रह्मा सरस्वती बस। रुद्र यज्ञ जब रचते हैं तो शिव का लिंग बनाए, पूजा कर फिर डुबो देते हैं। देवियों की भी पूजा कर फिर डुबो देते हैं। तो गुड्डे गुड़िया की पूजा हो गई ना, क्योंकि उनको तो ऑक्यूपेशन को जानते नहीं, उनके शिव बाबा क्या करते हैं या देवी देवताएं कहाँ से आए और देवी देवता कब थे, ये सब बातें तो जानते नहीं, शिव बाबा को भी नहीं जानते। और जबकि शिव बाबा की महिमा है पतित पावन। तो कैसे पाप आत्माओं को शिव बाबा पावन बनाते हैं, अभी तुमको जाकर जगाना है, अर्थात बाबा का सच्चा सच्चा परिचय देना है। बाप को जानते नहीं, सिर्फ पैसा कमाते हैं, कथा सुनाते रहते हैं। इससे क्या हुआ, तुम विद्युत मंडली में भी जाकर समझाओ। इस लड़ाई में मरना तो सबको जैसे जरूर है। इस रुद्र ज्ञान यज्ञ से विनाश ज्वाला प्रज्वलित होती जाती है। लिखते भी रहते हैं कि हमने इतने बड़े बड़े बॉम्ब्स बनाए, तो कल्प पहले भी इनसे विनाश हुआ था, इसीलिए तो ये सब बॉम्ब्स बना रहे हैं। ये सब बॉम्ब्स कोई कल्प पहले इन्होंने समुद्र में नहीं डाले थे, तो अभी भी विनाश होना है। कहते हैं विनाश काले विपरीत बुद्धि कौन? कौरव और यादव। अभी तो प्रजा का प्रजा पर राज्य है। तो ये पोस्टर लाखों की अंदाज में छपवाओ सब भाषा में। अंग्रेजी में तो ज़रूर छपवाना चाहिए। जहाँ जहाँ गीता पाठशाला हो वहाँ बांटते जाओ। पोस्टर पर एड्रेस भी लिखी होनी चाहिए। बाबा डायरेक्शन देते हैं, करना तो बच्चों का काम है। बाबा हम सब बच्चों को डायरेक्शन देते हैं कैसे कैसे चित्र बनाने हैं, कैसे कैसे सेवा करनी है, इन पोस्टर को छपवा कर। बच्चों का काम है बाबा के डायरेक्शन पर इसको बाबा कहते हैं करना तो आपको है। लिखा हुआ है शिव बाबा, तो शिव बाबा भी बाप, ब्रह्मा भी बाप, परंतु बच्चों को वर्षा तो शिव बाबा से मिलना है, ना कि ब्रह्मा से। ब्रह्मा बाबा को भी किससे मिलता है? शिव बाबा से मिलता है। बच्चों ने बहुत समझाया है कि गीता मैगजीन में भी पहले पहले बाप का यथार्थ परिचय लिखो, तो जो ब्राह्मण बनने वाले होंगे उनको झट से तीर लगेगा। गीता में मैगजीन में बाबा कहते हैं सबसे पहले गीता मैगजीन में क्या लिखना है? बाबा का परिचय लिखो। तो जो बच्चे बाबा के होंगे, जो कल्प पहले बाबा का जिन्होंने ज्ञान सुना होगा, तो उनको झट तीर लगेगा। नहीं तो लिया और फेंक दिया, जैसे कोई बंदर को किताब दो तो एकदम फेंक देगा, समझेगा कुछ नहीं। तब बाप कहते हैं कि ये ज्ञान मेरे भक्तों को और गीता पाठियों को देना, उसमें भी जिसके भाग्य में होगा वह समझेंगे। बाप कहते हैं ये तो है ही नरक। यहाँ जो भी बच्चे आदि पैते पैदा होते हैं, एक दो को दुख देते रहते हैं, एक दो को जैसे काटते रहते हैं। बाकी जो गरुड़ पुराण में विषय वैतरणी नदी नई नदी दिखाई है वह तो है नहीं। ये दुनिया तो जैसे नरक है। तो बच्चे जानते हैं आज नरकवासी फिर संगमवासी बनते हैं, कल फिर स्वर्गवासी बनेंगे। इसके लिए सब बच्चे पुरुषार्थ कर रहे हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों के रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। आज बाबा की रात्रि क्लास का है तेईस तीन उन्नीस सौ अड़सठ में जो बाबा ने सुनाई थी। ऊंच से ऊंच एक भगवान माना फादर, माना पिता। किसका पिता? सभी जो आत्माएं हैं उन सब का पिता।
जो भी मनुष्य मात्र हैं उनमें जो आत्माएं हैं उनका फादर। अभी अभी आत्माएं जो कि पाठ बजाने आती हैं वह पुनर्जन्म जरूर लेती हैं। कोई बहुत थोड़े लेते हैं, कोई चौरासी जन्म लेते हैं, कोई अस्सी और कोई साठ। देहधारी जो भी मनुष्य हैं, भल ये लक्ष्मी नारायण विश्व पर राज करने वाले हैं। उस समय न्यू वर्ल्ड में कोई और डिनास्टी थी नहीं। सतयुग जिसको न्यू वर्ल्ड नई दुनिया कहा जाता है, उसमें और देवी देवता धर्म के अलावा ना तो कोई धर्म था ना कोई दूसरा वंश था। जो भी देहधारी मनुष्य हैं कोई भी सदगति दे नहीं सकते। पहले पहले है स्वीट साइलेंस होम। सबसे पहले पहले है शिव बाबा का परम धाम। स्वीट साइलेंस होम किसको कहते हैं? परम धाम, शांति धाम को। सभी आत्माओं का घर है। बाप भी वहाँ रहते हैं। उसको इनकॉर्पोरियल वर्ल्ड माना निराकारी वर्ल्ड, अशरीरी दुनिया कहा जाता है। बाप ऊंच से ऊंच, फिर रहने का स्थान भी बहुत ऊंचा से ऊंचा है। बाप कहते हैं मैं सबसे ऊंच से ऊंच हूँ, मुझे भी यहाँ आना पड़ता है, सभी मुझे पुकारते हैं। जो भी मनुष्य मात्र पुनर्जन्म, जिन जो भी सभी मुझे पुकारते हैं, जो भी मनुष्य मात्र हैं उन्हें पुनर्जन्म लेना ज़रूर है। सिर्फ एक बाप ही नहीं लेते, जितने भी मनुष्य आत्माएं हैं वो पुनर्जन्म में आते हैं, लेकिन एक शिव बाबा है, निराकार है, वो इसे जन्म मरण के चक्कर में नहीं आते। पुनर्जन्म तो सभी को लेना ही है। कोई भी धर्म स्थापक हो, बुद्ध अवतार कहते हैं ना, तो बाबा को भी अवतार कहते हैं, शिव बाबा को, उनको भी आना पड़ता है। अभी सभी आत्माएं यहाँ मौजूद हैं, वापस कोई भी जा नहीं सकते। पुनर्जन्म लेते हैं तब तो वृद्धि होती है ना। तो बाबा कहते हैं अभी सारी आत्माएं परम धाम से इस समय कलयुग में सब यहाँ पर मौजूद है, अभी परम धाम में कोई नहीं है आत्मा। तो बाबा कहते हैं सब वृद्धि होती रहती है। पुनर्जन्म लेते लेते इस समय सभी जैसे तमो प्रधान बन गए। तो शिव बाबा आकर नॉलेज देते हैं, ज्ञान देते हैं। बाप ही ज्ञान का सागर है। आदि मध्य अंत का ज्ञान शिव बाबा में है। उनको ही नॉलेजफुल और ब्लेसफुल कहा जाता है। पीसफुल एवर प्योर। बाकी मनुष्य मात्र प्योर इम्प्योर बनते हैं, माना पवित्र पवित्र बनते हैं। शिव बाबा तो है ही पीसफुल, शांति का सागर, एवर प्योर, सदा पवित्र। ये लक्ष्मी नारायण डीटी डिनास्टी के फर्स्ट हैं। उनके भी पूरे चौरासी जन्म लेने पड़ते हैं।
पर पुनर्जन्म यहाँ ही लेते हैं, इस सृष्टि पे ही लक्ष्मी नारायण पुनर्जन्म लेते हैं। फिर अंत में बाबा आकर सबको पवित्र बनाकर साथ में ले जाते हैं। बाप को ही लिबरेटर कहा जाता है, माना छुड़ाने वाला, सब दुखों से छुड़ाने वाला बाप को ही कहा जाता है। इस समय सभी धर्म स्थापक यहाँ हाजिर हैं, बाकी थोड़े हैं जो आते रहते हैं। वृद्धि जैसे होती रहती है। सर्व का सदगति दाता एक शिव बाबा ही है। शांति धाम व सुख धाम का मालिक बनाते हैं। तुम ही पूरे चौरासी जन्म लेते हो। तुम जो पहले आए थे वही फिर पहले आएंगे। क्राइस्ट पहले अपने समय पर आएंगे। क्राइस्ट में ये ताकत नहीं कि किसको वापस ले जाएं। वापस ले जाने की ताकत एक शिव बाबा में है, एक बाप में है। इस समय रावण राज्य, आसुरी राज्य, चौरासी जन्मों में विकार पूरे प्रवेश कर लेते हैं। बाप कहते हैं तुम डीटी दुनिया के मालिक थे, तुम दैवी दुनिया के मालिक थे, फिर रावण राज्य में तुम विकारी बन पड़े हो। पुनर्जन्म सभी को जरूर लेना पड़ता है। हर आत्मा को अपना पार्ट बजाना पड़ता है। एक शरीर छोड़ दूसरा शरीर जरूर लेना पड़ता है। धर्म स्थापन कर वापस चला जाए ये हो नहीं सकता। उनको पालना जरूर करनी है। गाया जाता है ब्रह्मा द्वारा नई दुनिया की स्थापना और इस पुरानी दुनिया का विनाश। नई दुनिया में एक ही धर्म, एक ही डेटी डिनास्टी थी, एक ही देवी देवताओं का वंश था, एक ही धर्म था। अब जो कि यहाँ है नहीं, कलयुग में तो अनेकानेक धर्म हैं, सिर्फ चित्र हैं और सभी धर्म मौजूद हैं सिवाय एक गॉड फादर के, जो भी देहधारी हैं पुनर्जन्म जरूर लेते हैं। भारत है अविनाशी खंड, ये कब विनाश नहीं होता। बाबा कहते हैं और सारे धर्म मौजूद हैं सिवाय एक शिव पिता के, एक निराकार परमात्मा के, और देहधारियों के तो हैं जो कि पुनर्जन्म में आते हैं, लेकिन निराकार शिव बाबा का कोई चित्र भी नहीं है। अब बाबा कहते हैं भारत है अविनाशी खंड, ये कब विनाश नहीं होता, अविनाशी है। जब इनका राज्य था तो कोई और खंड ही नहीं था, सिर्फ इनका ही राज्य था। जब सतयुग में देवी देवताओं का राज्य था तो कोई और खंड नहीं था, सिर्फ देवी देवताओं का राज्य था। सूर्यवंशी चंद्रवंशी बस, और कोई नहीं। नई दुनिया को स्वर्ग डेटी वर्ल्ड कहा जाता है। इनकॉर्पोरियल वर्ल्ड को स्वर्ग नहीं कहा जाता, उस निराकारी दुनिया को स्वर्ग नहीं कहते। वह है हमारा स्वीट साइलेंस हम, बहुत मीठा मीठा शांति धाम।
निर्वाण धाम। आत्मा को ज्ञान सिवाय परमपिता परमात्मा के कोई और दे नहीं सकता। आत्मा जैसे बहुत छोटी बिंदी के स्वरूप में है। सभी आत्माओं का फादर है सुप्रीम सोल, परमपिता परमात्मा। उनको सुप्रीम फादर कहा जाता है। वह कब पुनर्जन्म में आ नहीं सकते। इस समय नाटक की पिछाड़ी है। ये सारी दुनिया जैसे स्टेज पर है, इसमें एक खेल चल रहा है। इसकी ड्यूरेशन, इसकी अवधि कितनी है इस खेल की? पाँच हजार साल की। और ये है पुरुषोत्तम संगम युग, जिसमें हम आत्माओं का परमात्मा से मिलन होता है। जबकि बाप आकर सभी को उत्तम से उत्तम बनाते हैं। आत्माएं अविनाशी ही हैं। ये ड्रामा भी अविनाशी है, बना बनाया खेल है। जो पास हो गए फिर उसी समय पर आएंगे। पहले पहले ये आए थे, पहले पहले ब्रह्मा बाबा और मम्मा आए थे। तो लक्ष्मी नारायण तो बाबा कहते पहले पहले ये आए थे, सतयुग में पहले पहले ये आए थे। लक्ष्मी नारायण अब है नहीं। सच्चा सच्चा सत का संग ये है। अच्छा, मीठे मीठे रूहानी बच्चों को रूहानी बाबा दादा का याद प्यार, गुड नाइट। ये बाबा की रात्रि क्लास थी, तो बाबा बच्चों से कहते हैं गुड नाइट। धारणा के लिए मुख्य सार है पहला, विचार सागर मंथन कर मनुष्यों को दलदल से निकालना है, माना इन पांच विकारों के दलदल से निकालना है। जो कुंभकर्ण की नींद में सोए हैं उन्हों को जगाना है। जो विकारों को अपना सब कुछ मान बैठे हैं, शांति जिनको नहीं है, अशांति में जी रहे हैं, तो ऐसे कुंभकर्ण अज्ञान की नींद में जो सोए हुए हैं उनको जगाना है। दूसरा, सूक्ष्म अथवा स्थूल देहधारियों से बुद्धि योग निकाल एक निराकार शिव बाबा को याद करना है। सबका बुद्धि योग एक बाप से जुटाना है। वरदान है aaj ki murli से, सच्चे वैष्णव बन पवित्रता की श्रेष्ठ स्थिति का अनुभव करने वाले संपूर्ण पवित्र भव। संपूर्ण पवित्रता की परिभाषा बहुत श्रेष्ठ और सहज है। संपूर्ण पवित्रता का अर्थ है स्वप्न मात्र में भी अपवित्रता मन और बुद्धि को टच नहीं करे। इसी को कहा जाता है सच्चे वैष्णव। चाहे अभी नंबरवार पुरुषार्थी हो, लेकिन पुरुषार्थ का लक्ष्य संपूर्ण पवित्रता है। और ये सहज भी है, क्योंकि असंभव से संभव करने वाले सर्वशक्तिमान बाबा साथ है, तो हमारे साथ सफलता बाबा कहते हैं सब सहज हो जाती है। संपूर्ण पवित्रता का जो लक्ष्य है वो सहज बन जाता है।
स्लोगन है aaj ki murli से, सहज योगी वह है जो हठ व मेहनत करने के बजाय रमणीकता से पुरुषार्थ करे। सहज योगी वह है जो हठ से और मेहनत करने के बजाय खुशी से, प्रेम से, रमणीकता से पुरुषार्थ करे। किस चीज़ का पुरुषार्थ करे? बाबा को याद करने का, अपने विकर्म विनाश करने का, सतयुग में वर्षा लेने का। अच्छा, om shanti.